हालो स्टूडेंट आज हम काइनेमेटिक अफ लीनियर मोशन सॉलूशन अफ प्रॉब्लम में क्वेस्चन नंबर थ्री पॉइंट थर्टीन करेंगे क्वेस्चन नंबर थ्री पॉइंट थर्टीन है इस टून इस ड्रॉप फॉइंट अफ फॉटी मीटर ए हमें फाइंट करना है कि उसको जब ड्रॉप किया गया तो जमीन तक आने के लिए उसने कितना टाइम लिया किस विलोसिटी के साथ वो ग्रॉइंट से टकराएगा इस क्वेस्चन में हमें गिवन डेटा सिर्फ हाइट जो है वो दी गई है कि कितनी हाइट से स्टोन को ड्रॉप गया हमें उसका बाकी कोई डेटा हमें प्रॉइड नहीं किया गया तो हमें पता है कि जब वो स्टोन वर्टिकली डाउनवार्ट फ्री फॉल करेगा तो उसकी इनीशल विलोसिटी जीरो होगी और उसका ग्रेविटेशनल एक्सलेरेशन जो है वो पॉजिटिव टैन होगा तो अब हम इसकी मज़से जो गिवन डेटा है वो कम्पलीट कर लेते हैं अब देखे हमें जो गिवन डेटा था हमें जो गिवन डेटा था एक्स इस इकल टो फॉर्टी मीटर और जो इनीशल विलोसिटी थी वो है ज़िवन देखे वो है 0 और जो ग्रेविटिशनल एक्सिलरेशन है वो है प्लस 10 बीटर पर सेकंड स्कॉऱ् और हमारा जो रिकर डेटा है हो है टी टाइम जो है वो हमें फांडर करना है और जो फांडर विलोसिटी होगी वो हमें find out करनी है अगर्चे इसकी velocity last में zero हो जाएगी लेकिन strike से फॉरन पहले जो उसकी velocity होगी वो V है वो maximum velocity होगी वो हमें find out करनी है तो इसके लिए हमारी appropriate equation हम कौन सी use करेंगे हम देखिए यहां पर हमारे पास V I मौझूद है जी मौझूद है और T हमें find करना है और S भी मौझूद है इन दोनों में से कोई भी equation को हम पहले use कर सकते हैं और इसकी मदद से हम T की value निकाल सकते हैं और इसकी मदद से हम V F की value नि निकाल सकते हैं अब देखे इस equation में जब हमने given data put किया तो V F square जो है वो 800 के बराबर निकला तो अब हम V F को left side में ले लेते हैं और 800 को हम right side में ले लेते हैं equation के दोनों side में हम square root लेंगे उसकी वज़ा ये है कि V F का square हमने हटाना है V F square की value हमें मालूम नहीं करनी बलके हमें simple V F की value हमें मालूम करनी है इसकी मदद से ये root इस square को हटा देगा और इसका match solve किया 28.28 हमारे पास value आई इसको हमने round up किया तो 28.3 तो हमारे पास final velocity जो है 28.3 मीटर पर सेगेंड हमारा एक answer आगया अब हमें इसका जो time है जो 40 मीटर हाइट से जमीन तक टकराने के लिए जो time interval यूज़ हुआ है उसको हम find out करेंगे तो उसके लिए हम यह simple equation जो है vf is equal to vi plus at की equation को हम यहां पर use करेंगे और तो vf is equal to vi plus at acceleration को हम gravitational acceleration लेंगे तो इस equation में हमने values को put कर दिया और यह हमारी equation की form इस तरह से बन गई अब हमने इसको further solve करना है 28.3 यह 0 यहां सेट जाएगा 10 और T अब हमने equation के right hand side की term को left hand side में ले जाना है और left hand side की term को right hand side में ले जाना है दोनों sides को exchange कर देना है ताकि हम T की value निकाल सकें तो 10 T is equal to 28.3 अब देखिए हमने 10 को eliminate करना है क्योंकि 10 जो है T के साथ multiply हो रहा है तो हमने इसको दोनों तरफ हमने divide करना है 10 को तो यहां से 10 जो है cancel out हो जाएगा और T की जो value है इसका math solve करने के बाद 2.83 second हो जाएगी तो यह हमारा second answer होगा तो इस तरह से यह access हाज हमारी मकमल हो गई जो झाल जो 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 थो जो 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 एफ इसक बादा है